हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel AK educational squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें physical education का है और उसमें जो है 26 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये आज का वीडियो जो है ये बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल रहने वाला है, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आपको ये पसंद आएगा। और चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन जो है, देखते हैं क्या है। प्राचीन ओलंपिक खेल की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है सात सौ छिहत्तर बीसी में, ठीक है, सात सौ छिहत्तर बीसी में हुई है। और कहाँ हुई? यूनान के ओलंपिया शहर से, ठीक है, यूनान के ओलंपिया शहर से हुई है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा बीसी का मतलब बता देते हैं हम, जो ईसा मसीह के जन्म के पूर्व का समय है, ठीक है, ईसा मसीह जो थे उनके जन्म से पहले का जो समय है उसको बीसी बोलते हैं, और जो ईसा मसीह के जन्म का बाद का जो समय है उसको एडी बोलते हैं, <clears throat> ठीक है। यानी ईसा मसीह के जन्म से पहले का जो समय है उसको बीसी, और जो ईसा मसीह के जन्म के बाद का समय है उसको एडी बोलते हैं। बीसी का फुल फॉर्म होता है बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, जिसे ईसा पूर्व लिखते हैं, ठीक है। और जो एडी होता है, एडी को मतलब बोलते हैं एनो, एनो डोमिनी बोलते हैं, ठीक है। और एडी को ईस्वी से लिखा जाता है, ईस्वी लिखा जाता है, ठीक है। तो <clears throat> चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं, H V P M, H V P M की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ चौदह में, ठीक है। एच वी पी एम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौदह में हुई है। और इसकी स्थापना करी किसने थी उन्नीस सौ चौदह में? तो अंबादास पंत और अनंत कृष्णराव वैद्य ने करी थी, दो लोगों ने करी थी। कौन कौन से? अंबादास पंत और अनंत कृष्णराव वैद्य ने करी थी। और कहाँ करी थी? तो अमरावती में करी थी, ठीक है। <clears throat> कहाँ करी है? अमरावती में करी है। उन्नीस सौ चौदह में अंबादास पंत और अनंत कृष्णराव वैद्य ने करी है अमरावती में, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं। और इसका जो फुल फॉर्म होता है हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, ठीक है, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल है इसका फुल फॉर्म। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, प्राचीन ओलंपिक खेल किस देवता के सम्मान में खेले जाते थे? तो ये जीएस देवता के सम्मान में खेले जाते थे, ठीक है। <clears throat> किस देवता के सम्मान में खेले जाते थे? जीएस देवता के सम्मान में खेले जाते थे। प्रश्न नंबर चार, प्राचीन ओलंपिक खेल हर वर्ष चार वर्ष के अंतराल पर खेले जाते थे, इसलिए इनको कहा जाता है। तो इन अब देखते हैं यहाँ ध्यान से थोड़ा, प्राचीन ओलंपिक खेल हर वर्ष चार वर्ष के अंतराल पर खेले जाते थे, इसलिए इनको कहा जाता है। तो <clears throat> चार वर्ष के अंतराल पर खेले जाते थे, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? ओलंपियाड कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? ओलंपियाड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, क्या है? <clears throat> रोम के सम्राट थियोडोसियस ने प्राचीन ओलंपिक खेल पर कब प्रतिबंध लगाया? ठीक है, रोम के सम्राट यानी राजा ने थियोडोसियस ने प्राचीन ओलंपिक खेल पर कब प्रतिबंध लगाया है? तो ये ल... <coughs> ये लगाया है तीन सौ तिरानवे एडी में। ठीक है, तीन सौ तिरानवे एडी में, एडी मतलब ईस्वी। ठीक है, एडी मतलब ईस्वी में लगाया है। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 जून को। और इसकी शुरुआत कब से हुई है? तो इसकी शुरुआत जो हुई है वो सन 2015 से हुई है मनाने की। ठीक है, सन 2015 से जो है मनाया जाता है क्या? 21 जून को योग दिवस। <coughs> अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात देखते हैं क्या है, आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की शुरुआत, आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे से। ठीक है, ग्रीस की राजधानी एथेंस में। ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा, हर क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसको देखते हैं सात नंबर को, आधुनिक ग्रीष्मकालीन को ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की शुरुआत कब से हुई है? तो 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे से हुई है। कहाँ से हुई है? तो देखिए ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुई है। ठीक है, ग्रीस की राजधानी एथेंस से हुई है। और किसने करी थी? तो पियरे डी कुबर्टिन ने करी थी। और ये पियरे डी कुबर्टिन कहाँ के हैं? ये फ्रांस के हैं। तो चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं, <clears throat> कीचड़ स्नान कहाँ प्रसिद्ध है? तो यूनान में कीचड़ स्नान प्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर कौन सा है? नौ नंबर। ठीक है, आधुनिक आधुनिक शीतकालीन ओलंपिक, जिन्हें हम विंटर ओलंपिक कहते हैं, ठीक है, आधुनिक शीतकालीन ओलंपिक की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है उन्नीस सौ चौबीस जनवरी उन्नीस सौ चौबीस को। ठीक है, इसकी जो शीतकालीन यानी विंटर ओलंपिक जो है इनकी शुरुआत कब से हुई है? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ चौबीस से हुई है। और कहाँ से हुई है? चारमोनिक्स फ्रांस से हुई थी। ठीक है, चार <clears throat> उन्नीस चौबीस जनवरी उन्नीस सौ चौबीस को, और कहाँ से? चारमोनिक्स फ्रांस से हुई थी। प्रश्न नंबर दस, ओलंपियन शब्द का इस्तेमाल करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? ध्यान से पढ़िएगा, ओलंपियन शब्द का इस्तेमाल करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? <clears throat> तो ये हो जाएंगे विलियम शेक्सपियर। ठीक है, विलियम शेक्सपियर ने सबसे पहले ओलंपियन शब्द का इस्तेमाल किया था <clears throat> और इन्होंने अपनी पुस्तक, ठीक है, हेनरी सिक्स में पंद्रह सौ इक्यानवे में, ठीक है, इस शब्द का इस्तेमाल किया था। ठीक है, किसने ओलंपियन शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल किसने किया था? तो विलियम शेक्सपियर ने किया था। और कब, मतलब कब किया था? तो पंद्रह सौ इक्यानवे में। अप, और इनकी एक पुस्तक थी हेनरी सिक्स, उसमें जो है ओलंपियन शब्द का इस्तेमाल किया था। ठीक है, अपनी बुक में इस्तेमाल किया था शब्द का इस्तेमाल। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ओलंपियन शब्द सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया था? तो ये इसके हो जाएंगे विलियम शेक्सपियर। कब किया था? तो पंद्रह सौ इक्यानवे में। और <coughs> अपनी पुस्तक और इनकी जो पुस्तक थी वो क्या थी? हेनरी सिक्स में प्रयोग किया था। किस वर्ड का? ओलंपियन शब्द का इस्तेमाल या प्रयोग किया था। ठीक है, प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं। वाडा की स्थापना कब हुई? तो वाडा की स्थापना जो हुई है ये दस नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई थी। और कहाँ हुई है? तो लूसान, सॉरी यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, लूसाने स्विट्जरलैंड हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा ये? ये लूसाने स्विट्जरलैंड हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> वाडा की स्थापना दस नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई है लूसाने स्विट्जरलैंड में। और इसका जो नाडा का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? मॉन्ट्रियल। और मॉन्ट्रियल कहाँ है? कनाडा में है। ठीक है, मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका मुख्यालय है। और इसकी स्थापना कब हुई? दस नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को लुसाने स्विट्जरलैंड में हुई है। ठीक है, इसका जो मुख्यालय है मॉन्ट्रियल कनाडा में है। और वाडा का जो फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। ठीक है, <coughs> वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी इसका जो एक ये संस्था इसलिए बनाई गई थी क्योंकि जो वैश्विक स्तर पर या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो प्लेयर होते थे वो अपना परफॉर्म परफॉर्मेंस अच्छा करने के लिए कुछ नशीले पदार्थों का सेवन करते थे, तो उसी नशीले पदार्थ को रोकने के लिए जो है इस संस्था का मतलब संस्था बनाई गई है। ठीक है, ताकि जो प्लेयर हैं वो नशीले पदार्थों का सेवन ना कर पाएँ। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> प्रश्न नंबर बारह, आधुनिक ओलंपिक खेल का पहला पदक जीतने किसने जीता? ठीक है, आधुनिक ओलंपिक खेल का पहला पदक किसने जीता है? तो ये हो जाएंगे, ये हो जाएंगे अमेरिका के हैं जेम्स ब्रेडन कोनोली। ठीक है, जेम्स ब्रेडन कोनोली हैं। ठीक है, अमेरिका के हैं जेम्स ब्रेडन कोलोनी। और इन्होंने मतलब कितनी छलांग लगाई थी? तो तेरह पॉइंट सात एक यानी तेरह पॉइंट इकहत्तर मीटर छलांग लगाकर मतलब ये खिताब जीता था, मतलब पहला पदक जीता था ओलंपिक में। और ये इनका जो खेल था वो था ट्रिपल जंप। ठीक है, ट्रिपल जंप में इन्होंने तेरह पॉइंट इकहत्तर मीटर छलांग लगाकर जो है ओलंपिक का पहला पदक अपने नाम किया था। और कौन थे? जेम्स ब्रेडन कोनोली। ठीक है, चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, एक एक क्वेश्चन में कई कई क्वेश्चन <coughs> बनते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर तेरह देखते हैं। पहली बार ओलंपिक में महिलाओं को कब शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ में शामिल किया गया था। और ओलंपिक कौन सा था? वो पेरिस ओलंपिक था। ठीक है, और उस समय सभी टोटल जो महिलाओं ने भाग लिया था उन्नीस सौ में पेरिस ओलंपिक में, तो टोटल महिलाएं बाईस थी। ठीक है, सबसे पहले जो है उन्नीस सौ में उन्नीस सौ में महिलाओं को ओलंपिक में भाग लेने का मौका मिला यानी शामिल किया गया था। और वो उन्नीस सौ में पेरिस ओलंपिक में, और टोटल महिलाएं उसमें कितनी भाग ली थी? तो टोटल बाईस महिलाओं ने उसमें भाग लिया था। ठीक है, चलिए उम्मीद करें समझ में आया होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह, माका ट्रॉफी की शुरुआत कब हुई? तो माका ट्रॉफी की शुरुआत हुई उन्नीस सौ छप्पन।
और सत्तावन से, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन और सत्तावन से हुई है। और <clears throat> ये दिया किसको जाता है ये देख लेते हैं। तो एक वर्ष में जो सर्वश्रेष्ठ खेल प्रदर्शन करने वाली यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय होता है, ठीक है, जो साल भर में सर्वश्रेष्ठ खेल प्रदर्शन करने वाली जो करने वाला विश्वविद्यालय होता है उसको दिया जाता है। और <clears throat> जो पहले नंबर पे होती है खेल प्रदर्शन में सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय, उसको पंद्रह लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। और दूसरे नंबर पर जो होती है उसको साढ़े सात लाख रुपए दिए जाते हैं। और जो तीसरे नंबर पर होती है उसको साढ़े चार लाख रुपए की धनराशि, पुरस्कार धनराशि जो है दी जाती है, ठीक है। <coughs> उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहे होंगे। और ये जो माका होता है इसका फुल फॉर्म जो होता है मौला, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, ठीक है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में इसकी शुरुआत हुई थी। और जो वर्ष भर जो सर्वश्रेष्ठ खेल प्रदर्शन जो विश्वविद्यालय करता है उसको मतलब ये पुरस्कार दिया जाता है। और कितना रुपये, पंद्रह लाख रुपये। जो दूसरे नंबर पे होती है उसको साढ़े सात लाख रुपये <coughs> और जो तीसरे नंबर पे होती है उसको साढ़े चार लाख रुपये दिए जाते हैं पुरस्कार राशि, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी Indian Indian Olympic committee, international Olympic committee, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति मतलब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना हुई है तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में, ठीक है, तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में हुई है। और <clears throat> जो इसका मुख्यालय है वो कहाँ है? लुसाने स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई? तो तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में हुई है। और जो इसका मुख्यालय है वो लुसाने स्विट्जरलैंड में है। और जो इसकी स्थापना करी थी तो पियरे डी कुबर्टिन ने करी थी, ठीक है। प्रश्न नंबर सोलह, प्रश्न नंबर सोलह देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के वर्तमान अध्यक्ष हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के वर्तमान अध्यक्ष हैं तो वर्तमान अध्यक्ष जो हैं ये थॉमस बाच हैं, ठीक है, थॉमस बाच हैं। और ये दूसरी बार जो है मतलब वो अध्यक्ष के रूप में, ओलंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में दूसरी बार सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। और <clears throat> बात कर लेते हैं, जो ओलंपिक समिति होती है उसमें एक अध्यक्ष होता है, तीन उपाध्यक्ष होते हैं और सात जो होते हैं अन्य सदस्य होते हैं, ठीक है। एक अध्यक्ष, तीन उपाध्यक्ष और सात जो है अन्य अन्य सदस्य होते हैं। और जो ओलंपिक ओलंपिक मतलब ओलंपिक समिति का जो अध्यक्ष होता है इसका सिलेक्शन आठ वर्षों के लिए किया जाता है, ठीक है। <coughs> अन्य सदस्य जो होते हैं उनका मतलब चार वर्ष के लिए किया जाता है, ठीक है, उनका सिलेक्शन चार वर्षों के लिए। और जो एक अध्यक्ष होता है उसका आठ वर्षों के लिए किया जाता है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्षों के लिए किया जाता है? तो अध्यक्ष जो होता है उसका आठ वर्षों के लिए किया जाता है, अन्य सदस्य जो होते हैं उनका चार वर्षों के लिए सिलेक्शन किया जाता है। प्रश्न नंबर अठारह, नाडा की स्थापना कब हुई? तो नाडा की स्थापना हुई है चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच में, ठीक है। नाडा की स्थापना कहाँ कब हुई? तो चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच को हुई और कहाँ हुई? भारत में हुई है और इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है, ठीक है। <clears throat> इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और नाडा का जो फुल फॉर्म होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, यानी जो वाडा जो है वो विश्व लेवल पर जो नशा, जो प्लेयर नशा करते हैं उन पर प्रतिबंध लगाती है और जो नाडा है जो भारत के अंदर जो है भारत की एजेंसी है <coughs> भारत की एजेंसी है और जो भारत में जो खिलाड़ी मतलब अपना परफॉर्मेंस बढ़िया करने के लिए जो नशे का, नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं उन पर रोक लगाती है, ठीक है। <clears throat> तो नाडा का फुल फॉर्म हो जाएगा national national anti doping agency, ठीक है। और इसका जो इसकी स्थापना हुई है नाडा की तो चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच को इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है और नई भारत में इसकी स्थापना हुई है। <clears throat> प्रश्न नंबर बीस देखते हैं। बीस जुलाई <coughs> सॉरी फ्रेंड बीस जुलाई 2021 से ओलंपिक का नया आदर्श वाक्य है, ठीक है। अभी इसमें जो इसका आदर्श वाक्य था <coughs> इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं तो देख लेते हैं। 20 जुलाई 2021 से ओलंपिक का नया आदर्श वाक्य क्या था, क्या हुआ है, तो उसको देखते हैं क्या परिवर्तन इसमें किया गया। पहले जो था सिटियस, आल्टियस, फोर्टियस, ये तीन शब्द थे, ठीक है। 20 जुलाई 2021 के बाद से इसमें एक शब्द जोड़ दिया गया है कम्युनिटर, ठीक है। इसको याद पढ़ लेना बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने की संभावना बनेगी परीक्षा में, ठीक है। हालांकि इसमें जो जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, सभी का लेवल देखकर आप समझ गए होंगे किस तरह के क्वेश्चन हैं। बाकी ये जो क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसको देख लेते हैं एक बार। 20 जुलाई 2021 से ओलंपिक का नया आदर्श वाक्य क्या है, तो तीन शब्द तो इसमें पहले से थे, C T S, R T S, fortius, और इसमें जो नया शब्द जोड़ा गया है इसको ध्यान रखिएगा, कम्युनिटर, ठीक है। और ये जो C T S, R T S, fortius जो इनका अर्थ होता है, सी टी एस का मतलब होता है, सी टी एस का मतलब तेज, आर टी एस का मतलब होता है उच्चतर यानी ऊंचा, फोर्टियस का मतलब होता है बलवान, ठीक है। और ये जो कम्यूनिटर है इसका मतलब होता है साथ साथ, ठीक है। अभी ये देखते हैं ये जो सिटियस, आल्टियस, फोर्टियस ये लैटिन भाषा के शब्द हैं। अब इसको इंग्लिश में देखते हैं तो सिटियस का मतलब होता है फास्टर, ठीक है। और आल्टियस जो होता है, ठीक, सिटियस का मतलब क्या होगा, फास्टर हो जाएगा, आल्टियस का मतलब हो जाएगा हाइयर, ठीक है। और जो फोर्टियस होता है इसका मतलब हो जाएगा फोर्टियस जो होता है इसका मतलब हो जाएगा स्ट्रॉन्गर, ठीक है। और जो कम्यूनिटर है इसका मतलब होता है टूगेदर, ठीक है, <coughs> टूगेदर हो जाएगा। तो फास्टर, हाइयर, स्ट्रॉन्गर और टूगेदर मतलब तेज, सबसे तेज, सबसे ऊंचा, सबसे मजबूत यानी बलवान, और जो है टुगेदर मतलब साथ साथ। और ये जो साथ साथ यानी टुगेदर का शब्द का इस्तेमाल किया गया था तो ये कोरोना की वजह से, जो कोरोना था, इसकी कोरोना की वजह से वैश्विक बीमारी थे, तो उस बीमारी में मतलब एकजुटता दिखाने के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया गया था टुगेदर, यानी हम हम सभी जो हैं, जो जितने भी दुनिया के लोग हैं, सब लोग एकजुट हैं इस बीमारी से लड़ने के लिए, ठीक है। तो उस मेन कारण उसका यही था कि वैश्विक बीमारी जो चल रही थी कोरोना, उसी को देखते हुए टुगेदर यानी हम लोग सब एक हैं, साथ साथ हैं, मतलब इसी का मतलब संकेत देना था, ठीक है। चलिए उम्मीद करें समझ में आया होगा। प्रश्न नंबर अगला देखते हैं। <clears throat> मीराबाई चानू मणिपुर की किस खेल से संबंधित हैं? जो मीराबाई चानू हैं ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये भारत भारतोत्तोलन से हैं, ठीक है, भारोत्तोलन से हैं, यानी वेट लिफ्टिंग से हैं, ठीक है। और ये किस राज्य की हैं? तो ये मणिपुर की हैं। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस है हमारा। प्रश्न नंबर इक्कीस है भारतीय ओलंपिक संघ, भारतीय ओलंपिक संघ यानी I O A Indian Olympic Association, ठीक है, आई ओ ए। और पहले जो था इंडियन ओलंपिक कमेटी था वो, सॉरी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी था वो, वो पूरे विश्व की थी संस्था। और ये जो भारतीय संस्था है ओलंपिक की, ठीक है, भारतीय ओलंपिक संघ है, तो इसको क्या कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में? आई ओ ए यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन होता है। और इसकी स्थापना कब हुई, यानी भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई है? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई है, ठीक है। और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। प्रश्न नंबर बाईस, भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे, तो भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दोराबजी टाटा थे, ठीक है। प्रश्न नंबर तेईस, क्लासिक युग किसे कहा जाता है? तो स्पार्टा काल को क्या कहा जाता है? क्लासिक युग कहा जाता है, ठीक है। स्पार्टा काल को क्या कहा जाता है? क्लासिक युग कहा जाता है। प्रश्न नंबर चौबीस, एशियाई खेलों की शुरुआत कब से हुई है? तो इनकी शुरुआत जो है उन्नीस सौ इक्यावन से हुई है। और इनकी <coughs> उन्नीस सौ इक्यावन में शुरुआत कहाँ हुई थी? तो भारत में हुई थी। और जो इनका मुख्यालय है एशियाई खेलों का, तो कहाँ है? नई दिल्ली में है, ठीक है। और ये जो एशियाई खेल होते हैं प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित होते हैं, ठीक है। रिपीट करते हैं क्वेश्चन को, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एशियाई खेलों की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ इक्यावन से इनकी शुरुआत हुई है। और जो इनकी स्थापना हुई थी यानी शुरुआत हुई थी भारत से हुई थी। और जो मुख्यालय जो है आईसीआई एशियाई खेलों का मुख्यालय जो है वो भारत नई दिल्ली में है। और ये जो एशियाई खेल होते हैं इनका जो आयोजन होता है प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। प्रश्न नंबर पच्चीस देखते हैं। N C C यानी नेशनल कैडेट कोर कोर्स, ठीक है, नेशनल कैडेट कोर की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी 16 जुलाई 1948 को और करी किसने थी? हृदयनाथ कुंजरू ने करी थी। और इनका जो मुख्यालय है एनसीसी का वो कहाँ है? वो है नई दिल्ली में, ठीक है। रिपीट करते हैं, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है एनसीसी और इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल कैडेट कोर होता है, यानी राष्ट्रीय कैडेट कोर, ठीक है, राष्ट्रीय कैडेट कोर। और <clears throat> और जो इसकी स्थापना जो हुई है तो ये कब हुई है? 16 जुलाई 1948 को, 16 जुलाई 1948 को हुई है। और किसने करी है? हृदयनाथ कुंजरू ने करी है। और जो एनसीसी का मुख्यालय है वो कहाँ है? <coughs> वो नई दिल्ली में है। और जो एनसीसी का आदर्श वाक्य होता है एकता और अनुशासन, ठीक है, एनसीसी का जो जो आदर्श वाक्य है एकता और अनुशासन, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर 26 है, और हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? ठीक है, तो एक एक क्वेश्चन आपके लिए है और <clears throat> आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है, ठीक है। और फ्रेंड्स उम्मीद कर रहे हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा और यदि पसंद आता है तो कमेंट करिए और लाइक करिए और चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ठीक है, ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको स्वतः मिल जाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आपसे कल मुलाकात।